Narendra Modi को corruption क्यों अच्छा लगता है? और ये बात जब मैं कह रहा हूँ तो बहुत गंभीरता से कह रहा हूँ कि मोदी का corruption से कोई बैर भाव नहीं है। सब लोग जानते हैं और ये एक भारतीय राजनीति का एक सच है कि corruption के जो दायरे हैं वो बहुत व्यापक हैं और उनमें सबसे बड़ा corruption तो वह है जो कॉरपोरेट हाउसेस के जरिए चलाया जा रहा है। Narendra Modi कॉरपोरेट हाउसेस के जरिए चलाए जा रहे भ्रष्टाचार पर एकदम चुप हैं। वो कभी नहीं बोलते, वो कभी कोई श्वेत पत्र भी जारी नहीं करते। उन्होंने कभी किसी कॉरपोरेट हाउस के मुखिया को गिरफ्तार भी नहीं किया। मैं यहां खाली जिक्र कर रहा हूं कि कॉरपोरेट हाउस और कॉरपोरेट corruption किस तरह से काम करता है। ऐसा नहीं कि मैं जानता हूं तो Narendra Modi नहीं जानते या उनकी सरकार नहीं है, उनकी सरकार अच्छी तरह से जानती है, लेकिन उनकी सरकार यह भी जानती है कि कैसे कॉरपोरेट corruption के सामने सिर झुका के चला जाए। कॉरपोरेट घराने कार्टेल बना के, एक समूह बना के या कंपनियों का समूह बना के काम करते हैं और ये काम वे इजारेदार विरोधी कानूनों का उल्लंघन करते हुए करते हैं। और ये जो कॉरपोरेट कार्टेल के जरिए जो बड़े-बड़े अमीर घराने काम करते हैं, उनका लक्ष्य है उपभोक्ताओं को लूटना। इन कॉरपोरेट लुटेरों ने सिर्फ लूट ही नहीं की उपभोक्ताओं की, बल्कि उनके अंदर भय और आर्थिक संकट की सृष्टि भी की है। ये जो आपको चारों तरफ जो भय दिखाई दे रहा है, इस भय में सबसे ज्यादा निर्भीक अगर कोई है और स्वच्छंद कोई है तो वह कॉरपोरेट घराने। Narendra Modi की अगर सचमुच में दिलचस्पी होती corruption के खिलाफ लड़ने में, तो वे कॉरपोरेट घरानों के द्वारा जो कार्टेल बना के जो काम किया जाता है उसके खिलाफ में वे आवाज बुलंद करते। लेकिन उन्होंने तो कभी एक, एक शब्द नहीं बोला, एक वाक्य नहीं बोला।
आज स्थिति यह है कि कोई भी वस्तु आप खरीदने जाएँ बाजार में, मॉल में खरीदने जाएँ, सब्जी मंडी में खरीदने जाएँ, आप कारपोरेट हाउसेस के कार्टेल से बच नहीं सकते। खाने की वस्तुएँ हो, विटामिन हो, केमिकल हो, औद्योगिक सामान हो, इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रकल्पों से जुड़े हुए या उनके काम में आने वाली वस्तुएँ हो या सामान हो, या जो तकनीकी सामान, हेल्थ प्रोडक्ट या सर्विस सेक्टर, इन सभी क्षेत्रों में किस दाम पर चीजें दी जाएँगी और लोगों के बीच में जाएँगी, ये वे कारपोरेट कार्टेल मिलकर तय करते हैं। आज स्थिति यह है कि इन कारपोरेट कार्टेल के खिलाफ में नरेन्द्र मोदी और बीजेपी एक शब्द बोलने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि कार-, कारपोरेट कार्टेल से नरेन्द्र मोदी को सबसे अधिक चंदा आता है। और ये जो कारपोरेट कार्टेल जो काम करते हैं, ये बिना घूसखोरी के काम नहीं करते, बल्कि ये अपनी सारी स्कीम घूसखोरी के जरिए लागू करते हैं। घूसखोरी किस तरह से, किन वस्तुओं के दाम किस तरह होंगे, ये विभिन्न किस्म की जमाखोरी के नियम और तरीकों के जरिए ये चीज तय की जाती है। बार बार कारपोरेट कार्टेल के द्वारा जो है उल्लंघनों की खबरें आती हैं, बहुत संक्षेप में, ज़्यादातर तो खबरें वो गायब ही रहती हैं। और वो मीडिया जो corruption के खिलाफ में अभी दुंदुभी बजा रहा था और कर पार्लियामेंट जो बहस कर रही थी, आप देखेंगे कि बीजेपी के सांसदों या सांसद इन जनरल के मुंह से कारपोरेट कार्टेल के corruption के बारे में आपको एक शब्द सुनाई नहीं देगा। और ये कारपोरेट कार्टेल का जो पूरा दायरा है वो इतना विशाल दायरा है कि इसमें एक और भी चीज आती है जिसे हम लोग कहते हैं हेल्थ सेक्टर। और हेल्थ सेक्टर की लूट जो है वो छोटी मोटी लूट नहीं है, बहुत बड़ी लूट है। प्राइवेट सेक्टर में आज हेल्थ इंडस्ट्री है और इसमें कार्टेल बना के ये पूरे के पूरे लोग काम करते हैं। आज के दौर में, आज के दौर में कार्टेल बना के काम करना लूट का सबसे बर्बर तरीका माना जाता है। लेकिन <laughs> कारपोरेट कार्टेल के पूरे प्रपंच को तो Narendra Modi हाथ ही नहीं लगाना चाहते, क्योंकि मुझे चंदा चाहिए, मुझे देश चाहिए, देश पर शासन चाहिए और देश पर शासन के लिए मुझे भय चाहिए और नीचे मुझे दलालों और घूसखोरों की लॉबी चाहिए। आप पूरे देश में उठाएँगे, आप कहीं पर भी घूसखोर पकड़े नहीं जाते। वो कभी कभार कोई आ, मतलब ईडी का ऑफिसर घूसखोरी लेते पकड़ा जाता है, कभी कोई कोई शिकायत करता है तो वो रंगे हाथों धरवा देते हैं लोग। अन्यथा तो घूसखोरी एक एक कॉमन फिनोमिना है। हर आदमी घूसखोरी पर बात करने के लिए तैयार है, हर आदमी अपने को ज्ञानी समझता है घूसखोरी के बारे में और वो इजीली बोलता है। एक और चीज है जो कि इस पर ध्यान देना चाहिए, वो ये कि ये जो कारपोरेट corruption है, ये कारपोरेट corruption में भारत का जो स्थान है बहुत अच्छा नंबर है हमारा। अभी तक भारत की सरकार ने संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो भ्रष्टाचार विरोधी एक्शन प्लान नवंबर 2001 में तैयार किया था, उस पर अभी तक भारत सरकार ने साइन नहीं किया है, संसद ने उसे अभी तक अनुमोदित नहीं किया है। इसी तरह संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा निर्मित अंतर महाद्वीपीय संगठित अपराध विरोधी कन्वेंशन जो दिसंबर 2002 में पारित किया गया था, उसे भारत सरकार ने मान तो लिया, लेकिन संसद से पास नहीं हुआ वो अभी तक। हमारे यहाँ कहने के लिए कंपटीशन एक्ट है 2002 का, लेकिन वो कंपटीशन एक्ट के तहत कोई खास इफेक्टिव काम अभी तक सरकार नहीं कर पाई है और कारपोरेट कार्टेल की जो लूट है उसे रोक नहीं पाई है। इसलिए यह कहना कि Narendra Modi को corruption से लड़ने की आदत है और वो corruption को पसंद नहीं करते, इसलिए उन्होंने यूए यूपीए के गवर्नमेंट के 10 साल के कार्यकाल के corruption की चर्चा की है, ये एकदम सफेद झूठ है। क्यों सफेद झूठ है? क्योंकि corruption का जो एरिया है वो बहुत विशाल है। ये कोई हाशिए का सवाल या दलीय प्रश्न नहीं है corruption का प्रश्न।
Narendra Modi में अगर साहस है, दस साल में तो साहस दिखाई नहीं दिया, तो सबसे बड़ा जो corruption था बीजेपी में, जिससे कि बीजेपी बदनाम हुई, वह तो व्यापम था। तो व्यापम में लिप्त जो नेता थे, कार्यकर्ता थे, उनके खिलाफ तो बीजेपी ने कोई एक्शन ही नहीं लिया, बल्कि जो लिप्त थे उनको मुख्यमंत्री बनाया गया। तो मेरा कहना यह कि corruption के बारे में narendra modi को बहुत अधिक महत्व देने की जरूरत नहीं है। corruption को लेकर narendra modi ने कभी कोई लड़ाई नहीं लड़ी। एक साधारण सी बात है जिसे कायदे से हम लोग समझें, समाज में corruption जितना कम होगा लोकतंत्र उतना ही मजबूत होगा। समाज में जितना ज्यादा corruption होगा उतनी ही डिक्टेटरशिप मजबूत होगी। अगर आप corruption से लड़ना चाहते हैं तो corruption को कमजोर करो, लोकतंत्र मजबूत होगा। और अगर corruption ज्यादा से ज्यादा होगा, जो कि अभी चल रहा है, narendra modi के आने के बाद में corruption बढ़ा है, हर क्षेत्र में corruption बढ़ा है, हर क्षेत्र में घूसखोरी का अमाउंट बढ़ा है। और यही वजह है कि जो corruption में लिप्त समाज है उसको narendra modi ज्यादा अपील करता है। तो अगर हमें लोकतंत्र चाहिए और लोकतंत्र को बचाना है तो हमें कम से कम corruption हो। corruption एकदम जाएगा इसके बारे में नहीं कह सकते हम कि एकदम उसका समूल नाश हो जाएगा, क्योंकि पूंजीवादी व्यवस्था में संभव नहीं, लेकिन corruption कम तो किया जा सकता है। corruption जितना कम होगा डेमोक्रेसी उतनी ही फलेगी फूलेगी। ये हम चीज भूल जाते हैं कि corruption के बारे में मैं क्यों ये कॉर्पोरेट corruption का प्रश्न उठा रहा हूं। ये मैं इसलिए उठा रहा हूं क्योंकि जब जन लोकपाल बिल का प्रश्न अन्ना हजारे के आंदोलन में उठाया गया और उस अन्ना हजारे के आंदोलन को लीड कर रहे थे आरएसएस से जुड़े हुए संगठन, उन लोगों ने जो पूरा हाहाकार पूरे देश में मचाया corruption के खिलाफ, उस जन लोकपाल बिल में भी कॉर्पोरेट corruption शामिल नहीं था। उस जन लोकपाल बिल के दायरे में कॉर्पोरेट corruption को अन्ना हजारे ने शामिल नहीं किया था। और यही वह जगह है जहां से कि narendra modi और अन्ना हजारे की विचारधारा में एक साम्य नजर आता है कि narendra modi जब सत्ता में आए, और सत्ता में कैसे आए, अन्ना हजारे के आंदोलन ने वो ग्राउंड तैयार की। अन्ना हजारे की पूरी की पूरी लैंग्वेज, पूरे के पूरे उनके जो मोबिलाइजेशन के पैटर्न, उस सबको narendra modi और भाजपा ने अन्ना हजारे के आंदोलन के दौरान डेवलप किया। narendra modi ने निजी तौर पर उसे सीखा।
तो Narendra Modi के पास में अन्ना हजारे की विरासत है, जिस अन्ना हजारे ने हिंदुस्तान को इस नरक में फेंका है, जिस पर के अभी नायक बने Narendra Modi घूम रहे हैं, क्योंकि जन लोकपाल बिल के दायरे में कॉर्पोरेट corruption नहीं था, जो कि कॉर्पोरेट corruption हिंदुस्तान का सबसे बड़ा करप्ट एरिया है। एक और चीज है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है, जिस पर कायदे से बात की जानी चाहिए, वो ये कि corruption के बारे में बात करते समय जैसा कि Narendra Modi ने दावा किया है और उनकी सरकार ने दावा किया है कि वे corruption के बारे में बहुत गंभीर हैं, तो हम सिर्फ पूछना चाहते हैं कि उन्होंने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट तो पढ़ी होगी। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने भारत का स्थान, अगर Narendra Modi ये कहना चाहते हैं कि यूपीए की सरकार ज्यादा करप्ट थी और उनकी कम करप्ट है, तो अगर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट को माने, जो कि न कांग्रेस की है न बीजेपी की है, तो मोदी और यूपीए की सरकार के दौर में corruption में कोई खास बड़ा अंतर नहीं है। एक अन्य चीज और बहुत महत्वपूर्ण चीज, Narendra Modi से यह सवाल किया जाना चाहिए कि ये जो corruption का प्रश्न जो वे बार-बार उठा रहे हैं और अभी विपक्ष पर हमला कर रहे हैं, हम एक चीज जानना चाहते हैं कि ये जो नव्य आर्थिक उदारीकरण जिसके गर्भ से ये corruption का पूरा का पूरा बवंडर निकला है, जिसमें पूरा देश ही नहीं पूरी दुनिया डूबी हुई है, Narendra Modi क्या नव्य आर्थिक उदारीकरण की नीतियों को छोड़ने के लिए तैयार हैं? अगर वो छोड़ने के लिए तैयार हैं तो भारत को corruption से कुछ राहत मिल सकती है, लेकिन Narendra Modi के पास में तो कोई विकल्प नहीं है छोड़ने का। और एक अन्य चीज और बहुत महत्वपूर्ण चीज वो ये कि corruption काले धन के बिना संभव नहीं है। आप काले धन पर रोक लगा दीजिए। Narendra Modi के जमाने में काला धन दिन दूनी रात चौगनी शक्ति के साथ विस्तृत हुआ है और बढ़ा है। तो काला धन रहेगा तो corruption रहेगा, और corruption रहेगा तो काला धन रहेगा। Corruption और काला धन दोनों जुड़वा भाई हैं। अगर corruption बढ़ेगा तो काला धन बढ़ेगा, और, और काला धन बढ़ेगा तो corruption बढ़ेगा।
अंत में, जैसा कि मैंने शुरू में कहा आपसे कि एक तो है कॉर्पोरेट कार्टेल लूट और corruption, और एक है कॉर्पोरेट फ्रॉड। उस कॉर्पोरेट फ्रॉड की चर्चाएँ क्यों नहीं हो रही हैं? सरकार घुल के ये क्यों नहीं बताती कि कौन कौन से इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जो कि बैंक से पैसा लेकर ठग कर चले गए, जिनके पैसे को एनपीए कर दिया गया। लिस्ट देने में तो कोई परेशानी नहीं है, लेकिन सरकार लिस्ट नहीं बताती कि आखिर वे कौन लोग हैं जो कॉर्पोरेट फ्रॉड में सिद्धहस्त हैं और मास्टर हैं। आए दिन खबरें आती रहती हैं, कहीं कोई पाँच हजार करोड़ लेके भाग गया, कहीं कोई दस हजार करोड़ रुपए लेके भाग गया, कहीं कोई पंद्रह हजार करोड़। ये जितने लोग रुपए लेके भागे उनमें से अधिकतर लोग बैंकों के साथ में ठगाई करके भागे। तो अगर corruption की बात होगी तो कॉर्पोरेट फ्रॉड की बात क्यों नहीं होगी? क्यों कॉर्पोरेट फ्रॉड बिना नीचे corruption के हो ही नहीं सकता। एक और चीज है, ये कह के मैं ये बातचीत समाप्त करूँगा, वो ये कि जिस तरह से भारत में corruption सबसे ज्यादा, भ्रष्टाचार शब्द सबसे ज्यादा जनप्रिय है, वह उसी तरह गरीबी भी सबसे ज्यादा जनप्रिय है। हर आदमी गरीबी पर बात करने के लिए तैयार है, हर आदमी के पास में corruption और गरीबी के किस्से हैं, लेकिन कभी भी वो इसकी गहराई में जाके महसूस करने के लिए तैयार नहीं है कि आखिर corruption और गरीबी से कैसे लड़ा जाए। कोई भी व्यक्ति ये अस्वीकार करने के लिए तैयार नहीं मिलेगा आपको कि जो ये कहे कि corruption नहीं है। सबके पास में corruption के अनुभव हैं, सब corruption से गुजरे हैं और सबके सबके पास में उसके कथानक हैं। ये भी कह सकते हैं corruption एक तरह से यहाँ का एक तरह से लोक संगीत है और लोक गीत है, और मीडिया का ये सबसे जिसे कहें कि प्रिय खाद्य है। मीडिया में corruption की खबरें तेजी से चलती हैं और corruption पर बहस जो होती है उसे भी मीडिया तेजी से चलाता है। हम जानना चाहते हैं कि corruption पर लड़ते समय जो सबसे बड़े-बड़े दावे Narendra Modi सरकार ने किए हैं, उन दावों में आ, क्या ये चीज शामिल नहीं है कि ये जो पैसे देके एमएलए खरीदे जाते हैं, एमपी खरीदे जाते हैं, ये corruption का हिस्सा नहीं? 400 से अधिक विधायक Narendra Modi पिछले 10 साल में खरीद चुके हैं, ये corruption नहीं है? Narendra Modi अपनी पार्टी के प्लेटफॉर्म से जीते और जिताएँ, किसी को आपत्ति नहीं होगी। लेकिन Narendra Modi जब हार जाते हैं तो दूसरी पार्टी के एमएलए, एमपीज को खरीदते हैं और विधायकों को खरीदने में तो उन्होंने अब तक के सारे रिकॉर्ड सारी दुनिया के तोड़ दिए। सारी दुनिया में किसी भी राजनीतिक नेता ने इतने विधायक नहीं खरीदे जितने Narendra Modi ने खरीदे हैं। तो Narendra Modi के सामने corruption एक संभावना है और जाहिर है corruption अगर यह संभावना है तो corruption में अनेक सुविधाएँ हैं। और ये जो corruption को लेकर जो दो नायक रहे हैं, मैं उनका जिक्र करना चाहूँगा खासतौर पर। जेपी ने भी corruption के खिलाफ आंदोलन शुरू किया था और अंत में वो आंदोलन आरएसएस की गोदी में जाके बैठ गया। अन्ना हजारे ने भी आंदोलन शुरू किया था corruption के खिलाफ में और वह भी अंत में अन्ना हजारे का आंदोलन आरएसएस की गोदी में जाके बैठ गया। Corruption की आड़ में खड़े जितने भी आंदोलन हैं वे सारे के सारे आंदोलन अंत में आरएसएस की दिशा में क्यों चले गए, ये इस बात से पता चलेगा क्योंकि आरएसएस उनमें सक्रिय था। आरएसएस corruption के मसले को सबसे पहले आपके बीच में भुनाने की कोशिश करता है और फिर जब सत्ता पे आ जाता है तो उसका फिर दूसरा एजेंडा होता है, corruption एजेंडा नहीं होता। वही लोग जो अन्ना हजारे के आंदोलन में corruption, anti corruption, anti corruption हल्ला कर रहे थे, जो ही सरकार आई वे corruption भूल के डेवलपमेंट की बात करने लगे। अब उनके लिए अब वो corruption मसला नहीं रहा, बल्कि उनके लिए वो संभावना हो गया, वह सुविधाओं का स्रोत हो गया। कौन शामिल नहीं था उसमें? आरएसएस के हर कार्यकर्ता ने उसमें खुल के भाग लिया।
Narendra Modi ने उस अन्ना के आंदोलन की पूरी फसल काटी, कांग्रेस हार गई। corruption पर कोई बात नहीं हुई उसके बाद। दस साल बाद नरेन्द्र मोदी को याद आई कि यूपीए की गवर्नमेंट के बारे में एक श्वेत पत्र जारी करना चाहिए। अरे श्वेत पत्र जारी करना था तो जब आप सरकार में आए थे 2014 तभी जारी करते, क्या दिक्कत थी? नहीं, क्यों? क्योंकि corruption संभावना था और सुविधाओं का एक तरह से अड्डा था। अब फिर corruption की याद आई है क्योंकि अगला चुनाव लड़ना है। तो corruption के मसले पर नरेन्द्र मोदी, आरएसएस उसी समय अपनी रोटियाँ सेकते हैं जब उन्हें चुनाव लड़ना होता है, लेकिन जब सरकार में आते हैं तो खुल के corruption करते हैं और corruption के खिलाफ में एक शब्द नहीं बोलते, एक कदम नहीं उठाते और खुल के भ्रष्टाचार करते हैं। नरेन्द्र मोदी और बीजेपी के और आरएसएस के खुल्लम खुल्ला भ्रष्टाचार का आदर्श प्रमाण है वे 400 से अधिक विधायक जो पिछले 10 साल में विभिन्न राज्यों में खरीदे गए। नरेन्द्र मोदी के corruption का आदर्श प्रमाण है वे तमाम हथियार सौदे जिनके तहत कमीशन खाया जाता है, जिन पर नरेन्द्र मोदी ने कभी कमीशन खोरी पर कभी रोक नहीं लगाई। नरेन्द्र मोदी के corruption प्रेम का आदर्श नमूना है कि नरेन्द्र मोदी ने कारपोरेट कार्टेल के corruption के बारे में, कारपोरेट corruption के बारे में, कारपोरेट फ्रॉड के बारे में कभी कोई सख्त कदम नहीं उठाया। और यही वजह है, यही वजह है कि अब चुनाव आ रहे हैं सामने तो नरेन्द्र मोदी को के हाथ पैर फूले हुए हैं और वे corruption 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 फिर चिल्ला रहे हैं। ये वैसे ही जैसे ही जबकि जब मनमोहन सिंह की सरकार जाने वाली थी तो अचानक एंटी corruption मूवमेंट शुरू हो गया और उसके तहत पूरे देश को डुबो दिया गया एंटी corruption मूवमेंट की आंधी में। corruption Narendra Modi की संजीवनी है। नरेन्द्र मोदी अगर corruption न करें और नरेन्द्र मोदी corruption पर बात न करें तो नरेन्द्र मोदी खत्म हो जाए। और राजनीति में, राजनीति में तो सांप्रदायिकता सबसे बड़ा corruption है। वायदा है, संविधान के में वायदा किया गया है कि हम धर्मनिरपेक्षता की रक्षा करेंगे, लेकिन काम सारे किए जा रहे हैं धर्मनिरपेक्षता विरोधी। ये corruption है कि नहीं है? संसद में शपथ लेते हैं संविधान की और बाहर शपथ लेते हैं राम जी की। राम की शपथ खाएँगे।
ये corruption है कि नहीं है? संविधान के साथ किया गया भीतरघात, संविधान के विरोध में किया गया काम राजनीतिक corruption में आता है और Narendra Modi और उनकी पार्टी, उनकी टीम इसमें मास्टर है। इसलिए corruption के प्रश्न पर Narendra Modi की बातों का, बीजेपी की बातों का, आरएसएस की बातों का आप लोग विश्वास न करें। तो corruption के नाम पर वे तीन बार, दो बार ठग चुके हैं, एक बार जेपी के जमाने में और एक बार अन्ना हजारे के आंदोलन के नाम पर, और दोनों बार हिंदुस्तान को बहुत गहरे आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक संकट से और उथल-पुथल से गुजरना पड़ा है। अन्ना के आंदोलन ने जिस अंधे कुएं में फेंक दिया है भारत को, उससे भारत को निकालने की जरूरत है। उसका एकमात्र तरीका है कि आप Narendra Modi को हर हालत में, हर स्तर पर हराएं। बिना Narendra Modi को हराए आप corruption से मुक्त नहीं हो सकते, फिलहाल नहीं।
आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
आशा है ये कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपकी राय क्या है।
इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को, फेसबुक पेज को फॉलो करें
और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि अगली जब वीडियो अपलोड हो तो आपके पास इसका नोटिफिकेशन पहुंच सके।
और ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को, फेसबुक पेज को फॉलो करें
और अगर आपने हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है, फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिए।
और ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब।
धन्यवाद।